हेलो गाइस, आज की वीडियो में मैं आप लोगों को best smallcase बताने वाला हूं जिस पर मैं खुद भी इन्वेस्टेड हूं। ये सब पेड रहने वाले हैं, लेकिन आप लोगों को यहाँ पर मैक्सिमम रिटर्न्स मिलेंगे। आप लोग यहाँ पर इजीली अपनी जो पेड में आप लोगों को कॉस्ट लग रही है वो रिकवर कर लेंगे और आप लोगों को कम इन्वेस्टमेंट में बहुत ही हाई रिटर्न्स मिलने वाले हैं। तो ये सब बहुत ही ज़्यादा बुलिश हैं। मैं आप लोगों को एक एक यहाँ पर दिखाने वाला हूँ जो कि मुझे पसंद आए हैं एंड मैं पर्सनली इन्हें यूज़ भी कर रहा हूँ। आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं इनके रिटर्न्स तो आप लोगों को यहीं पर देखने को मिल जाएंगे, लेकिन फिर भी ये रिव्यू ज़रूरी है क्योंकि यहाँ पर हो सकता है मैंने किसी में काफ़ी पहले इन्वेस्ट किया और किसी में काफ़ी बाद में, लेकिन रिटर्न्स फिर भी अच्छे आए हैं। तो आप लोग यहाँ पर पहले तो ओमनी बुलेट ट्रेन देख लीजिए। ये ओमनी साइंस कैपिटल की तरफ से है। यहाँ पर आप लोगों को काफ़ी अच्छा बुलिश देखने को मिला है पिछले कुछ टाइम से। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं थ्री ईयर्स में कितना ही बुलिश रहा है ये। इसका रीज़न ये है कि गवर्नमेंट ज़्यादातर अभी ट्रेन एंड बुलेट ट्रेन पर फोकस कर रही है, तो उसी वजह से यहाँ पर बजट का इसे बहुत ज़्यादा बेनिफिट मिला है। लेकिन इस बार बजट में ज़्यादातर सोलर को बेनिफिट मिलने वाला है, जो कि अलग बात है। तो आप लोगों को इसके लिए अलग smallcase देखने को मिलने वाले हैं कुछ ही टाइम पे, आप लोग उन्हें भी यूज़ कर सकते हैं। लेकिन अभी आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं जो मेरे रिटर्न्स है एंड थ्री इयर्स का सी ए जी आर आप लोगों को देखने को मिल जाएगा एटी सिक्स परसेंट का है थ्री इयर्स में C A G R. C A G R आप लोगों को पता ही होगा, हर साल जो रिटर्न आता है तो उसका एवरेज रिटर्न निकाला जाता है कई सालों का। तो यहाँ पर थ्री इयर्स का निकाला गया है, हर साल का एवरेज रिटर्न 86.90% आया है। एंड आ जाते हैं स्टॉक्स एंड वेटेज की तरफ। तो यहाँ पर आप लोगों को ट्वेल्व स्टॉक्स देखने को मिल जाते हैं, जो पहले इलेवन थे जब मैंने इन्वेस्ट किया था, अब ट्वेल्व हो चुके हैं। रीबैलेंस फ्रिक्वेंसी नीड बेसिस हो चुकी है, पहले ये क्वार्टरली थी। तो आप लोगों को ये दोनों चीज़ें डिफरेंट देखने को मिलती है। पहले ये जो मैं बता रहा हूँ वैसा था, यहाँ पर लास्ट रीबैलेंस एटीन जुलाई है एंड यहाँ पर नेक्स्ट भी रीबैलेंस नीड बेसिस है, मतलब अगर ज़रूरत होगी तो रीबैलेंस ये कभी भी कर देगा। And large cap and small cap आप लोग देखते थे, लार्ज कैप में थर्टी नाइन परसेंट है, स्मॉल कैप पे सिक्सटी वन परसेंट है। मिड कैप यहाँ पर स्टॉक्स नहीं है। एंड यहाँ पर डिविडेंड इसीलिए कम है क्योंकि मिड कैप स्टॉक्स नहीं है। एंड यहाँ पर मेरा रिटर्न देखने देखते हैं तो यहाँ पर मेरा रिटर्न है sixty nine point six one percent का, जो कि बहुत ही हाई रिटर्न है। मैंने इन्वेस्ट किया था सिक्स सेवन मंथ पहले ही इन्वेस्ट किया था, ज़्यादा टाइम नहीं हुआ है। सिर्फ एक बार मैंने इस सब्सक्रिप्शन को रिन्यू किया है, जो कि सिक्स मंथ का सब्सक्रिप्शन होता है। लास्ट मंथ मैंने रिन्यू किया था तो सेवन मंथ्स मेरे अप्रॉक्सीमेटली हो चुके हैं और मेरा रिटर्न sixty nine point six one percent है, जो कि काफ़ी हाई है। मतलब एक साल के अंदर अगर यही रिटर्न चलता रहो तो वन थर्टी परसेंट का एवरेज रिटर्न मुझे मिलने का चांस है। एंड यहाँ पर हम लोग आ जाते हैं अब नेक्स्ट smallcase की तरफ। इसका मैं एक डिमेरिट भी कहना चाहूँगा कि अगर आप लोग ओमनी बुलेट ट्रेन पर इन्वेस्ट करते हैं तो यहाँ पर थीम बेस्ड है ये। अगर बजट में किसी भी टाइम में ट्रेन पर ज़्यादा फोकस नहीं होता है या फिर ट्रेन पर इंडियन गवर्नमेंट ज़्यादा फोकस नहीं कर रही है किसी भी वजह से, या अच्छा परफॉर्म नहीं कर रहे हैं ये स्टॉक्स, तो आप लोगों को यहाँ पर एक साथ लॉस होगा क्योंकि सभी स्टॉक्स आपके परफॉर्म बिल्कुल नहीं करेंगे। ये आप लोगों को यहाँ पर लॉस होने वाला है।
अब हम लोग आ जाते हैं ओमनी साइंस की तरफ से दूसरा जो कि smallcase रहता है वो है ओमनी स्मॉल कैप सुपर ट्रॉन्स। तो यहाँ पर आप लोगों को थ्री इयर्स का सी ए जी आर मिलता है सिक्सटी टू परसेंट का, लेकिन ये उससे सेफ है। यहाँ पर आप लोगों को रिटर्न्स कम दिख रहे हैं क्योंकि सिक्सटी टू परसेंट और यहाँ पर आप लोगों को कुछ एट्टी सिक्स परसेंट का रिटर्न था जो कि यहाँ पर कम है सी ए जी आर पर। लेकिन आप लोगों को ये सेफ रहेगा क्योंकि यहाँ पर आप लोगों को स्मॉल कैप पर इन्वेस्ट हो रहा है, किसी थीम बेस्ड पर इन्वेस्ट नहीं हो रहा है कि ग्रीन एनर्जी पर इन्वेस्ट हो रहा है या फिर ट्रेन्स पर इन्वेस्ट हो रहा हो, सिर्फ स्मॉल कैप, मतलब आप लोगों को कई सारे स्टॉक्स जो भी इन्हें पसंद आता है वो ले लेंगे इस पर। तो यहाँ पर आप लोगों को अच्छा खासा रिटर्न देखने को मिल रहा है और इसके साथ साथ रिस्क काफ़ी कम है, थीम बेस्ड से तो काफ़ी कम है। अगर लार्ज कैप से कंपेयर करते हैं तो यहाँ पर रिस्क काफ़ी हाई है क्योंकि ये स्मॉल कैप पर इन्वेस्ट करेगा। यहाँ पर स्टॉक्स एंड वेटेज पर जाते हैं तो देखिए आप लोगों को ट्वेंटी थ्री स्टॉक्स मिलते हैं जो कि करना जरूरी है क्योंकि ये स्मॉल कैप पर इन्वेस्ट कर रहे हैं। नीड बेसिस से रीबैलेंसिंग मिलेगी, लास्ट रीबैलेंसिंग ट्वेंटी एट अगस्त को हुई थी and next rebalancing need basis है। यहाँ पर होल्डिंग डिस्ट्रीब्यूशन, तो यहाँ पर आप लोगों को देखिए मिड कैप पर eleven point twelve percent and small cap पर eighty eight point eight eight percent, जो कि स्मॉल कैप पर मैक्सिमम फोकस है जैसा कि इसका नाम है। यहाँ पर मैंने देखिए ये current value is five lakh seventy nine thousand, जो कि मेरा इन्वेस्टमेंट के बाद यहाँ पर रिटर्न्स भी साथ कैलकुलेट कर रहा है, देख लेता हूँ। ये देखिए आप लोग रिटर्न्स यहाँ पर कैलकुलेट है five lakh seventy nine thousand and यहाँ पर मैंने इलेक्शन के रिजल्ट के टाइम पे इन्वेस्ट किया था क्योंकि उस टाइम पे मार्केट काफ़ी ज़्यादा डाउन था, तो यहाँ पर मैंने इन्वेस्ट किया था एंड seventeen point six two percent मेरा रिटर्न है जो कि है अभी अगस्त पे, यानी कि दो ही तीन महीने हुए हैं और मेरा रिटर्न काफ़ी अच्छा है दो तीन महीने का। एंड अभी और टाइम हो जाएगा तो और भी अच्छा रिटर्न ये हो जाएगा। तो मुझे ये पर्सनली पसंद आया एंड सेफ भी है। एंड अब हम लोग आ जाते हैं नेक्स्ट smallcase की तरह। ये देखिए ग्रीन एनर्जी, ये आप लोगों ने काफ़ी टाइम से देखा होगा, काफ़ी लोगों का ये फेवरेट भी रह चुका है क्योंकि इसके रिटर्न्स काफ़ी ज़्यादा हैं। थ्री इयर्स का सी ए जी आर सेवेंटी सिक्स परसेंट का है जो कि लगभग आप लोगों को ओमनी बुलेट ट्रेन की तरह ही देखने को मिल रहा है। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं लार्ज कैप स्मॉल कैप सब इन्वेस्टमेंट होने वाला है, लेकिन लार्ज कैप बहुत कम है three percent, mid cap seven percent, small cap eighty percent. और डेप्ट पर भी अभी ये लोग इन्वेस्ट किए हैं seven nine point five zero percent. डेप्ट पे कोई ज़्यादा खास रिटर्न नहीं मिलता है, ये कुछ सिक्योरिटी डिपॉजिट कर लेते हैं क्योंकि इन्हें अगर लगता है मार्केट सही कंडीशन पे नहीं है तो ये लोग सिक्योरिटी डिपॉजिट के लिए यहाँ पर डेप्ट पर इन्वेस्ट कर देते हैं। और कोई खास बात नहीं है डेप्ट पर इन्वेस्ट करने की, यहाँ पर परमानेंट डेप्ट पर इन्वेस्ट नहीं रहता है, इसीलिए यहाँ पर स्टॉक्स एंड ईटीएफ आ चुका है। ईटीएफ पर ये लोग इन्वेस्ट किए हैं यहाँ पर nine point five zero percent. And यहाँ पर आप लोगों को अगर मैं दिखाता हूँ रिटर्न्स, तो यहाँ पर पहले आप लोग रिबैलेंसिंग देख लीजिए जो कि नीड बेसिस है। लास्ट रिबैलेंसिंग एट अगस्त को हुई थी। एंड यहाँ पर रिटर्न्स की बात कर लेते हैं तो रिटर्न्स मेरे यहाँ पर sixty one point six zero percent है जो कि काफ़ी अच्छा रिटर्न है। इस पर भी मैंने बिल्कुल सेम टाइम पे जैसे ओमनी बुलेट ट्रेन पे सेवन मंथ्स एगो इन्वेस्ट किया था एंड ग्रीन एनर्जी पर भी सेम ही टाइम पर इन्वेस्ट किया था, दोनों को मैंने सेम टाइम पर परचेस किया था। एंड रिटर्न्स आप लोग देख सकते हैं सिक्सटी नाइन परसेंट और सिक्सटी वन परसेंट, सिर्फ एट परसेंट के रिटर्न यहाँ पर कम है, बाकी काफ़ी अच्छे रिटर्न इसने भी दिए हैं।
एंड यहाँ पर आप लोगों को ये भी थीम बेस मिलता है, मतलब यहाँ पर भी रिस्क होने वाला है, लेकिन ग्रीन एनर्जी पर ज़्यादा रिस्क नहीं है क्योंकि ग्रीन एनर्जी तो आगे बढ़ने ही बढ़ने वाला है। एंड अब हम लोग आ जाते हैं दूसरे की तरफ, तो यहाँ पर है क्वांटेंस डिफेंस स्टार्स। तो यहाँ पर आप लोगों को क्वांटेंस रिसर्च की तरफ से ये smallcase मिलने वाला है। यहाँ पर आप लोगों को डिफेंस पर इन्वेस्ट करेंगे तो वन ईयर का सी ए जी आर, जो कि सी ए जी आर नहीं होता है लेकिन कुछ मंथ्स और हो गए होंगे इसलिए वन ईयर का सी ए जी आर दिख रहा है वन फोर्टी फाइव परसेंट। अगर टू थ्री ईयर्स हो जाते हैं तो यहाँ पर आप लोगों को जो सी ए जी आर आने वाला है एवरेज वो दिखेगा बिल्कुल क्लियर। लेकिन यहाँ पर मैंने खुद भी इन्वेस्ट किया, काफ़ी अच्छा smallcase है। यहाँ पर मैंने लगभग काफ़ी टाइम बाद इन्वेस्ट किया था, थ्री फोर मंथ्स ही हुए होंगे मेरे ख्याल से। और यहाँ पर मेरा रिटर्न देखिए फिफ्टी फोर परसेंट का है, काफ़ी अच्छा रिटर्न है, मतलब बाकियों से काफ़ी अच्छा है। यहाँ पर रिबैलेंसिंग बहुत रेगुलर होता है, सेवन एट डेज में हो जाता है रेगुलर। एंड यहाँ पर आप लोगों को इन्वेस्टमेंट देखिए लार्ज कैप पर सेवनटीन परसेंट, मिड कैप पर twenty three percent and small cap पर फिफ्टी एट परसेंट देखने को मिलता है। सेवनटीन स्टॉक्स लिए हैं एंड यहाँ पर वीकली रिबैलेंसिंग है, जैसे कि मैंने आप लोगों को बता दिया था कि वीकली रिबैलेंस हो जाता है। तो यहाँ पर काफ़ी अच्छे मेरे रिटर्न्स आए हैं। अक्टूबर फोर्थ ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री पर मैंने यहाँ पर इन्वेस्ट किया था और मेरा यहाँ पर ग्रोथ आप लोग देख सकते हैं जो कि है यहाँ पर फिफ्टी फोर परसेंट का, तो काफ़ी अच्छा ग्रोथ है। बस ये भी इसमें भी वही डिमेरिट है कि एक थीम पर ये पूरा का पूरा smallcase बेस्ड है, लेकिन अगर वो थीम वर्क करती है तो आप लोगों का रिटर्न काफ़ी अच्छा आने वाला है। एंड डिफेंस पर तो हर कंट्री वर्क कर रही है इस टाइम पे, डिफेंस के बढ़ने का चांस काफ़ी ज़्यादा रहता है। एंड अब हम लोग आ जाते हैं नेक्स्ट smallcase की तरफ, जो कि है G V S R smart engineering solution. तो यहाँ पर आप लोगों को ये जी वी एस आर की वेल्थ की तरफ से मिलता है। एंड यहाँ पर आप लोगों को स्टॉक्स एंड ई टी एफ पर जाते हैं तो देखिए थ्री स्टॉक्स एंड ई टी एफ सिर्फ, जिसमें डेप्ट पर ज़्यादातर इन्वेस्ट है। देखिए गोल्ड डेप्ट ये दोनों इन्वेस्टमेंट है। स्मॉल कैप पर सिर्फ टेन परसेंट इन्वेस्टमेंट है। ये इसलिए क्योंकि यहाँ पर मैक्सिमम तो ये डेप्ट और गोल्ड पर नहीं रहता है, लेकिन अभी इसलिए क्योंकि यहाँ पर इन लोगों को अभी कोई सही स्टॉक नहीं मिल रहा है। मैक्सिमम ये लोग एक ही स्टॉक पर इन्वेस्ट करते हैं और दो स्टॉक्स पर इन्वेस्ट करते हैं, बस दो स्टॉक्स इनके अच्छे परफॉर्म करते हैं। मैंने जब इसे चूज़ किया था तब सिर्फ एक स्टॉक पर ये लोग इन्वेस्ट किए थे, काफ़ी अच्छा परफॉर्म किया था वो स्टॉक। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं टू ईयर्स का सी ए जी आर एटी फाइव परसेंट का है, जो कि ये लोग मैनेज रखना चाहते हैं, इसलिए ये लोग आपके पैसे को किसी और स्टॉक पर नहीं लगाते जब तक इन्हें कोई स्टॉक ऐसा नहीं दिखता है जो कि काफ़ी बुलिश होने वाला है आगे आने वाले टाइम में, सिक्स मंथ्स के लिए या एट मंथ्स के लिए, तो उस पर ये लोग नहीं लगाएंगे जब तक इन्हें ऐसा स्टॉक नहीं मिल जाता। इसीलिए ये देखिए डेप्थ अभी और गोल्ड पर इन्वेस्टमेंट है। बाकी जब इन्हें ऐसा स्टॉक मिल जाएगा तो आप लोगों को यहाँ पर काफ़ी अच्छे रिटर्न मिलने वाले हैं। मेरा इन्वेस्टमेंट की बात करते हैं तो यहाँ पर देखिए sixty eight point three seven percent का रिटर्न है। एंड यहाँ पर मैंने इन्वेस्ट ज़्यादा टाइम पहले नहीं किया था, आप लोग इन्वेस्टमेंट का टाइम देख सकते हैं नवंबर एट ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री, मतलब इसे मैंने लगभग सबसे बाद में खरीदा है इन सबसे। एंड आप लोग देख सकते हैं रिटर्न्स यहाँ पर सिक्सटी एट परसेंट का है, जो कि यहाँ पर ओमनी बुलेट ट्रेन का रिटर्न देख सकते हैं सिक्सटी नाइन परसेंट का है, सिर्फ एक परसेंट का रिटर्न कम है। एंड यहाँ पर सबसे बाद में इन्वेस्टमेंट किया था, सबसे हाई यहाँ पर ग्रोथ मिली है। आप लोगों को भी यहाँ पर काफ़ी अच्छी ग्रोथ मिल सकती है। एंड आप लोगों को रिस्क काफ़ी हाई रहने वाला है क्योंकि एक या दो स्टॉक पर इन्वेस्टमेंट है। अगर वो दो स्टॉक या एक स्टॉक वर्क नहीं करता तो आप लोगों का यहाँ पर पैसा काफ़ी ज़्यादा लॉस हो सकता है। लेकिन अगर वर्क करता है तो आप लोग यहाँ पर सी ए जी आर से एस्टिमेशन लगा ही सकते हैं आप लोगों को कितना अच्छा रिटर्न मिलेगा।
स्टॉक मार्केट में ज़्यादातर यही होता है, जितना आप लोग रिस्क लेने की कैपेसिटी रखते हैं आप लोगों को उतना ही रिटर्न मिलने का चांस होता है। सो गाइज अगर आपको आज का वीडियो पसंद है तो इसे लाइक कीजिए। ऐसी ढेर सारे वीडियोस की नोटिफिकेशन तुरंत पाने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ दिए गए बेल आइकन में क्लिक करके ऑल में टर्न कर दीजिएगा। सो गाइज मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Good bye.